जय माता दी दोस्तों। दोस्तों नवरात्रे, पांचवें नवरात्रे में पूजा की जाती है माता स्कंद की। स्कंद माता की पूजा पांचवें नवरात्रे में की जाती है। नवरात्रों में माँ दुर्गा के हर रूप की उपासना करके हम लाभवंती हो सकते हैं। दुर्गा माँ के अलग अलग रूप अत्यंत कल्याणकारी हैं। माँ दुर्गा का पांचवा स्वरूप जिनकी आराधना पांचवें नवरात्रे में की जाती है, उनको स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। माँ का पांचवा रूप स्कंद माता का है, जो भगवान स्कंद कुमार कार्तिकेय के नाम से भी जानी जाती है। माँ का वाहन सिंह है और इनके विग्रह में बाल स्कंद इनकी गोद में बैठे हुए दिखाई पड़ते हैं। ग्रहों की बात करें तो बुध ग्रह पर माता स्कंद माता का आधिपत्य माना जाता है। जिन लोगों की याददाश्त कमजोर हो, दांतों की दिक्कतें हो, दांत आड़े टेढ़े हों, जिन लोगों को चमड़ी की बीमारियां रहती हों, ऐसे विद्यार्थी जो घर से तो सब कुछ याद करके जाते हों लेकिन प्रश्न पत्र देखते ही सब कुछ भूल जाते हों, ऐसे लोगों का बुध कमजोर होता है। कुछ लोगों को कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स होती हैं, उनकी बातचीत में बिल्कुल भी आत्मविश्वास नहीं होता, वह अटक अटक के बोलते हैं। कुछ लोग तो तोतला भी बोलते हैं, तो यह सब बुध की खराबी के कारण ही होता है। जिन लोगों की अपनी मौसी, बुआ या मामी से नहीं बनती, उनका भी बुध ग्रह प्रतिकूल प्रभाव दे रहा होता है। तो पहला उपाय जो आपको करना है वह है कंजक पूजन। कंजकों को आप हरी चूड़ियां, हरी बिंदी, मेहंदी और खाने पीने का सामान दे सकते हैं और उनके पैरों को हाथ लगाकर आशीर्वाद लें। इसके अलावा आप साबुत मूंग, हरी सब्जियां, हरी इलायची आदि चीजों का दान करते रहें। रात को साबुत मूंग पानी में भिगोकर सुबह पक्षियों को डालें, किन्नरों की सहायता करें। तो दोस्तों इस तरह से आप माता का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं और उनकी कृपा पात्र बन सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यदि आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हो या चाहते हो अपने घर के वास्तु दोष का निवारण करवाना, तो आप हमें हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जय माता दी दोस्तों।